ओम शांति। आज मीठे बाबा ने जो मधुर महावाक्य उच्चारण किए उन पर अब हम मदन और चिंतन करेंगे। आज 28 जुलाई आदरणीय मन मोहिनी दीदी जी का दिवस है और आज के दिवस पर हम सब ने ये महावाक्य सुने। आइए, बाबा बोले, मीठे बच्चे, 21 जन्मों के लिए रावण की जंजीरों से लिबरेट होना है तो बाप की श्रीमत पर चलो। बाप आते ही हैं तुम्हें सब दुखों से लिबरेट करने।
आप देखिए कि आज के मनुष्य परमात्मा को क्यों याद करते हैं, चाहे किसी भी धर्म के हैं, किसी भी विधि से करते हैं, समझ से करते हैं, ना समझी से करते हैं, अंधविश्वास से करते हैं, करते तो हैं, दुखी हैं इसलिए याद करते हैं ना। अब इसका मतलब क्या हुआ कि दुख से छुड़ाने वाला और कोई नहीं है। जितने उन्होंने साधन करने अपने तरीके से भी कर लिए, जिस जिस धर्म को वो मानते उस धर्म का भी आधार ले लिया, सब कुछ करने के बाद भी परमात्मा को याद कर रहे हैं। और क्या कहते हैं कि हमें छुड़ाओ, हमें लिबरेट करो, दुख से मुक्त करो, मुक्ति दो, लिबरेशन दो, सदगति, कुछ भी शब्द यूज़ करते हैं। तो बाबा कहते हैं इससे साफ सिद्ध होता है कि मैं परमात्मा ही जंजीरों से छुड़ाने वाला हूँ।
और उसमें जो एक बात कही जो हमारे दीदी जी की विशेषता थी, श्रीमत का पालन। दीदी स्वयं भी श्रीमत का पालन करते थे और सबको उसके लिए प्रेरित भी करते थे।
हाँ, क्योंकि भगवान को तो लिबरेटर कह दिया, अब परमात्मा कैसे लिबरेट करता है, कोई तरीका बताएगा कि नहीं? कोई व्यक्ति जेल में फंसा हुआ है और कहता है मुझे छुड़ाओ, तो छुड़ाने वाला तरीका तो बताएगा ना भाई ऐसे कर। तो बाबा कहते वो श्रीमत है। तो अगर श्रीमत पर ही नहीं चलोगे, पुकारते ही रहोगे लिबरेट कर, तो कैसे करेगा? क्योंकि बाबा कहता है जो करेगा सो पाएगा। बंधन में तुम फंसे हो, मुक्त भी तुम्हें होना है, तो तुम्हें वो तरीका फॉलो करना पड़ेगा ना।
फिर बाबा की मुरली में आ जाए कि सबसे भारी मंजिल कौन सी है जिसका पुरुषार्थ बहुकाल से चाहिए। और बहुकाल एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है और हमारा जो बहुकाल का अभ्यास है वो ये है कि बहुकाल से एक शिव बाबा की याद रहे ताकि अंत समय बाप के सिवाय और कोई की याद न आए।
अब देखिए, बहुकाल हमारे लिए तो बहुत बातों में लागू होता है।
आत्मा और परमात्मा का जो बिछोड़ा है सबसे ज़्यादा बहुकाल का देवताओं का है, हम लोगों का है, ब्राह्मणों का है। क्योंकि परमात्मा हमको लायक बनाकर सबसे पहले दुनिया में भेज देता है स्वर्ग में। माता पिता भी अपने लायक बच्चे को क्या करते हैं, जा कमा के ला, है ना। और जो बेचारा नालायक होता है या इनवैलिड होता है, अपंग होता है, उसको घर में रह के पालना करते हैं। गौशाला में कौन सी गाय रखी जाती हैं? जो बेचारियाँ बूढ़ी कमज़ोर, किसी ने दूध नहीं देती, पत्थर होता उसको रख लेते हैं। तो इसी तरह भगवान कहता है कि परम धाम में भी मैं क्या करता हूँ कि जो सबसे मेरे लायक, मेरे समान अपनी छवि में रचे हुए बच्चे, उनको मैं भेज देता हूँ। तो फिर वो बेचारे बहुत काल से भगवान से तो बिछड़ जाते हैं ना। इस हिसाब से भी बहुत काल है। अब मिलना है, अब परमात्मा कहते हैं जो मिलने की बात है, सबसे बड़ी बात होती है अंत की वक़्त, अंत के समय क्या अवस्था होनी चाहिए, क्योंकि अंत तो एक सेकंड में आ जाता है, सेकंड से भी कम आ जाता है। एक श्वास निकला, अंत हो गया। बड़ी दीदी का भी यही स्लोगन था, क्या अब घर जाना है।
हम्म। हम्म।
अब वो टाइम जब आता है घर जाने का, तो शरीर तो छोड़ना पड़ेगा। उस वक़्त हमारी क्या स्थिति एग्जैक्टली जब हम लास्ट मोमेंट में हैं, उसके अनुसार हम आगे चल, हमारी अगली यात्रा शुरू होती है।
हम्म।
यहाँ भी ऐसा ही होता है, सुबह उठो, आपके मन में जो पहला संकल्प आ गया, अगर साधारण भी आ गया तो आपका ध्यान उस तरफ जाएगा, आप उस तरफ चल पड़ेंगे। इम्पॉर्टेंट है कि हम परमात्मा को याद करें, गुड मॉर्निंग करें, thanks करें, वो सब भूल के वो संकल्प कहेगा पहले पानी का नल चल रहा है इसको बंद करें, संकल्प आ गया ना। इसी प्रकार से अंतिम अंत मते सो गते कहा जाता है, लेकिन अंत मते वो उस वक्त जो संकल्प चाहते आए, उसके लिए बहुत काल का अभ्यास चाहिए। ऐसे नहीं है कि हम अंत में ऐसे कर लेंगे, वही करेंगे, नहीं वही करेंगे जिसका बहुत काल का अभ्यास होगा।
वो नहीं होगा। हम्म।
अब किसी को आलस्य का बहुत काल का अभ्यास है तो अंत में भी कुंभकर्ण ही बना रहेगा।
हम्म। बाबा ने आज ये बताया है कि कई बच्चे अच्छे भले चल रहे होते हैं, लेकिन फिर डामाडोल क्यों हो जाती है उनकी अवस्था?
हम्म।
उसका कारण है, बाबा कहते निश्चय में कमी आ जाती है। जब निश
नहीं, उनके निश्चय की कमी भी बहुत काल से होती है, ऐसे नहीं आ जाती। अंदर सॉलिड बेसिक उनका निश्चय होता ही नहीं, खुशी खुशी चलते रहते, अच्छी अच्छी बात में आसान धारणाएं करते रहते हैं। तो जैसे एक कोई बच्चा छठी में पढ़ना शुरू करते तो सारा साल तो चलता रहेगा ना, लेकिन उसकी जब परीक्षा होगी उस वक्त क्या हाल होगा।
हम्म। हम्म।
तो इस, क्योंकि पढ़ा कम है सारा साल तो ये हाल है, तो इसलिए वो जो निश्चय की कमी है वो सारा साल चलती है सारा, लेकिन अचानक जब परीक्षा आती है तो डामाडोल हो जाते हैं।
हम्म।
और इसमें परीक्षाएं आती ही रहती हैं, डामाडोल होते ही रहते हैं। कारण निश्चय की कमी है।
हम्म।
जिसको दृढ़ निश्चय है उसकी डामाडोल अवस्था नहीं होती, उसकी एक रस होगी। और एक और निशानी क्या है, दृढ़ निश्चय वाला एक बल एक भरोसा रखेगा, दूसरे और आधार भी बनाएंगे। तो जब आधार और और बनाएंगे तो अवस्था तो एक रस नहीं रह सकती ना, डामाडोल होगी।
हाँ, और उससे बाबा कहते हैं खुशी भी कम हो जाती है।
हाँ,
और जब बाबा ने मिसाल दी पारे का, जैसे पारा होता है ना, वो खिसकता रहता है,
हाँ, हाँ, अब थर्मामीटर लगाओ आप तो जितनी जितनी किसी को बुखार होगा उतना उतना पारा ऊपर जाएगा, ठीक है ना। इसी प्रकार से नशा भी ऐसे होता है कि जितना जितना उमंग उत्साह रहेगा आपका नशा चढ़ा रहेगा, उमंग उत्साह ढीला हुआ नशा नीचे आ गया, संशय हुआ खुशी नीचे आ गई, निश्चय हुआ खुशी ऊपर चल।
बढ़ गए।
अब रोज़ होता है, मुरली सुनते हैं तो बच्चों की खुशी फिर टॉप अप हो जाती है। फिर दुनिया में जाते हैं, ज़रा विस्मृति हुई तो खुशी कम हो जाती है।
आज का जो गीत बजा है वो है भोलेनाथ से निराला कोई और नहीं।
भोलेनाथ से निराला गौरी नाथ से निराला कोई और नहीं। ऐसा बिगड़ी बनाने वाला कोई और नहीं। उनका डमरू डम डम बोले, अगम निगम के भेद खोले। उनका डमरू डम डम बोले, अगम निगम के भेद खोले। ऐसा भक्तों का रखवाला कोई और नहीं। भोलेनाथ से निराला गौरी नाथ से निराला कोई और नहीं।
बाबा कहते हैं कि बच्चे तुम भोलानाथ शिव बाबा के सम्मुख बैठे हो और ब्रह्मा मुख के द्वारा ये राजयोग सीख रहे हो। बाप आकर के ब्रह्मा के द्वारा सर्व वेद शास्त्रों का सार सुनाते हैं, लेकिन तुमको समझाने वाला कौन है? परम पिता परमात्मा भोलानाथ शिव।
हम्म। क्योंकि परमात्मा शिव ज्ञान का सागर है, वो कोई वेद शास्त्र पढ़ के ज्ञान नहीं देता है। इसलिए भगवान कहता है, लेकिन जो मनुष्य आत्माओं ने परमात्मा के ज्ञान पर आधारित कम या ज़्यादा, किसी शास्त्र में कुछ है बात है थोड़ी सी, किसी में कुछ है, अगर एक ही शास्त्र में सब बातें होती तो अनेक शास्त्र बनते ही नहीं। तो जैसे थोड़ा थोड़ा अंश ज्ञान का, अ, शास्त्रों में है, अब बाकी उसमें और और चीज़ मिक्स कर दी है, इसलिए लोग कंफ्यूज हो गए हैं।
हम्म,
फिर भी ब्रह्मा के हाथ में वेद शास्त्र दिखाते हैं। अब सोचने की बात है, सूक्ष्म लोक में जो ब्रह्मा है वहाँ ना तो कोई प्रिंटिंग प्रेस है, ना कोई हाथ से लिखी हुई लिपियाँ हैं, है ना, पत्तों पर भी लिखा हुआ नहीं होता, वहाँ तो पत्ते ही नहीं होते।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ब्रह्मा के हाथ में वेद शास्त्र कहाँ से आ गए? तो बाबा कहते हैं इससे दो बातें सिद्ध होती हैं कि ब्रह्मा इस साकार दुनिया में आए, परमात्मा ने उनको इस साकार दुनिया में प्रजापिता का टाइटल दिया, उन्होंने उनके द्वारा परमात्मा ने प्रजा रची, अर्थात ब्राह्मणों को अडॉप्ट किया। तो ज्ञान देने वाला जो ज्ञान सागर है वो परमात्मा है। सिंबॉलिक तौर पे जैसे होता है ना, चिन्ह बताते हैं, तो वो प्रतीकात्मक शास्त्र दिया हुआ ब्रह्मा को।
हम्म। अब भक्ति में बहुत कुछ मिक्सचर हो गया।
हम्म,
बाबा कहते हैं कि अब तुमको याद आया है, मैं तुमको जब समझदार बनाता हूँ तो तुमको याद आया है कि हम ही विश्व के मालिक थे और आज हम माया के गुलाम बन पड़े हैं।
हम्म। हाँ। परमात्मा जब हमको बताते हैं तब हमारी समझ में आता है।
समझ में आता है।
इसलिए भगवान कहता है कि मैं जब आके भेद खोलता हूँ तो तब तुम्हें इन सिंबल्स का भी पता लगता है कि शास्त्र क्यों दिखाए हैं। यूँ तो कहते हैं ब्रह्मा के द्वारा स्थापना हुई, लेकिन क्या ब्रह्मा ने शास्त्र पढ़ के स्थापना की, ये बाबा बता रहा है।
हाँ, तो बाबा कहते हैं रियलाइजेशन होती है तुमको कि हम पहले विश्व के मालिक थे और अभी हम गुलाम बने हैं।
हाँ, हाँ। हम्म,
अभी रावण राज में है, जो रावण राज इस समय सारे विश्व पर है, भारत खास और दुनिया आम, सब रावण की जंजीरों में बंधी हुई है, जिसको बाबा ने आज कहा, इसको कहते हैं शोक वाटिका।
हम्म।
और सबको जो कर रहे हैं रावण की मत पर अनराइचियस रॉन्ग ही कर रहे हैं।
क्योंकि रावण जब बाबा कहते हैं सारी दुनिया पर राज है, तो रावण कोई दस सिर वाला तो था ही नहीं, लेकिन सिंबल है वो भी कि विकारों का सिंबल है।
हम्म,
पांच विकार नर के, पांच विकार नारी के का कंबाइंड रूप है।
हम्म,
जैसे विष्णु श्री लक्ष्मी श्री नारायण का कम-, देवताओं का कंबाइंड रूप है या असुरों का कंबाइंड रूप है।
हम्म,
तो सारी दुनिया में विकार तो फैले हुए हैं ना।
हम्म। इसको ही बाबा राइचियस और अनराइचियस भी कहते हैं।
हाँ, ये, ये राइटियस माने देवता, सुख की दुनिया, अनराइटियस माने दुख की दुनिया। तो यहाँ तो सारी चीज़ें अनराइटियस है। अनराइटियस को एक शब्द में कहेंगे अमर्यादित है। वहाँ मर्यादा पुरुषोत्तम रहते हैं, यहाँ अमर्यादित लोग रहते हैं, क्योंकि मर्यादा तोड़ी दुख हुआ।
हम्म,
वास्तव में किसी भी मर्यादा का तोड़ना हिंसा है। आप किसी का सम्मान करना चाहिए आपको, मुझे अपने माता-पिता का सम्मान करना चाहिए। मैं अपने माता-पिता का सम्मान ना करूं हिंसा हो गई, सामना करूं तो और भी हिंसा हो गई। इसी प्रकार से किसी भी मर्यादा का तोड़ना, मान लिए कोई व्यक्ति जो है ज़्यादा पानी बहा देता है, अब ये भी मर्यादा को तोड़ना है, ये भी कहीं ना कहीं नुकसान कारक होगा। इसलिए कहा जाता है कि कलयुग में मर्यादा का पालन होता ही नहीं, या कम या ज़्यादा मर्यादा पर नहीं चलते, या इधर या उधर रहते हैं।
बाबा कहते हैं अब तुम बच्चे जानते हो कि बरोबर भारत जीवन मुक्त था, सुख धाम था, अब भारत दुख धाम है, जीवन बंद है।
हम्म।
बेहद का क्वेश्चन हो जाता है। बेहद बाप की ही सब बातें सुनाएंगे। जो हद में मनुष्य तो जानते नहीं, न स्वर्ग को न नरक को जानते, वो तो स्वर्ग और नरक कल्पना समझ लेते हैं।
हम्म। क्योंकि बात बेहद की है ना, तो हद की बुद्धि वाला बेहद की बात कैसे समझेगा? कुएं का मेंढक जो है उसको बाहर का क्या पता।
ड्रामा अनादि भी है, अविनाशी भी है, इसमें कोई चेंज भी नहीं हो सकता है।
ये इतना शानदार बाबा ने ड्रामा ऑटोमेटिक एक्सप्लेन किया, इसकी लाइनों को आप पढ़ेंगे तो सब बहुत खुश होंगे।
ये तो अविनाशी बना बनाया ड्रामा है, इसमें कोई चेंज नहीं हो सकती।
हम्म।
मुख्य शिव बाबा, उसको क्रिएटर डायरेक्टर भी कहते हैं। ब्रह्मा विष्णु शंकर का भी पार्ट है, जगदम्बा जगत पिता का भी पार्ट है, देवी देवताओं का भी पार्ट है, इस्लामी बोधी आदि आदि अपना अपना पार्ट बजाते हैं, वही पार्ट फिर सबको बजाना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर पार्ट में एक धर्म हो जाएगा, फिर दूसरे धर्म वाले अपने समय पर अपना पार्ट रिपीट करेंगे।
देखिए इसमें बाबा ने कैसे वृक्ष बढ़ता और घटता है, कैसे ड्रामा ऑटोमेटिक ही चलता है, सिस्टमेटिक वो सारा बताया है। ऊपर है शिव बाबा, उसके बाद ब्रह्मा विष्णु शंकर, उसके बाद देवी देवताएं।
हम्म हम्म
देवी देवताएं जब हैं तो अन्य धर्म नहीं है।
हम्म
फिर अन्य धर्म क्राइस्ट बुद्ध मोहम्मद, तो देवी देवता धर्म गुम हो जाता है। बाबा कहता है फिर आके मैं इसको पुनः स्थापित करता हूँ, तो ये पार्ट हूबहू चलता है।
इसी चीज को बाबा ने आगे एक्सटेंड किया है।
हाँ।
अभी तुम जानते हो इस समय ब्राह्मण कुल की रेपुटेशन है, संगम।
हम्म। हाँ, क्योंकि अब कौन सा पार्ट है वो बाबा बता रहा है।
हाँ, प्रजापिता ब्रह्मा से ब्राह्मण कुल की स्थापना होती है, उनको ब्राह्मण संप्रदाय कहते हैं। क्राइस्ट से क्रिश्चियन धर्म संप्रदाय की रचना हुई। परम पिता परमात्मा ने ब्रह्मा और ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मण संप्रदाय रची, तो इनके मुख वंशावली होंगे, कुख वंशावली तो हो ना सके। कहते भी हैं तुम मात पिता हम बालक तेरे, तो हम अडॉप्टेड चिल्ड्रन हैं।
हम्म।
यह अडॉप्शन ब्रह्मा को अडॉप्ट किया, फिर ब्रह्मा द्वारा तुम ब्राह्मण ब्राह्मणियां अडॉप्ट होते हो।
हम्म। यानी बाबा ने पहले सारे चक्कर का पार्ट बताया, फिर इस वक्त का बताया। इस वक्त क्या है? इस वक्त बाबा कहता है कि कलयुगी दुनिया में तो शूद्रालय हो गया, रावण राज है, वह उससे अलग करके मैं अब कलम लगा रहा हूँ, तो मैं ब्रह्मा के द्वारा ब्राह्मण बनाता हूँ, ब्राह्मणों की अपनी रचना करता हूँ, और उससे अब क्या हो रहा है वो बाबा बताया है सारा।
हम्म। बाबा ने कहा ये जो अडॉप्शन का काम है वो केवल संगम पर ही होता है, न पहले होता है न बाद में होता है।
हम्म। हाँ। हम्म।
और फिर बाबा ने कहा तुम फॉलोअर कहेंगे तुम हमारे फॉलोअर्स कहला ना सको।
हम्म।
घर सन्यासियों की बात कह रहे हैं बाबा, कभी ये अडॉप्शन होती ही नहीं, सन्यासियों की होती है।
हम्म। हम्म।
वो अपने जिज्ञासुओं को अडॉप्ट करते हैं, कहेंगे तुम हमारे फॉलोअर्स कहला ना सको।
हम्म।
घर बार छोड़ कफनी पहने तब फॉलोअर्स कहलाएं। यहाँ तुम हो ब्राह्मण, तुमको यही सहज राजयोग का रास्ता सबको बताना है, कुछ ना कुछ समझाना है। एक सेकंड में बाप से वर्षा मिलता।
अब देखिए बाबा ने बताया, अब देखो सतयुग में किसी को अडॉप्ट करने की ज़रूरत पड़ती है? नहीं। ये अडॉप्शन भी जब कलयुग का अंत आता है, जब कईयों के संतान नहीं होती, धन होता है, गरीब होता है, उसके बहुत सारी संतान, उल्टा फुल्टा होता है, उस समय अडॉप्ट होता है। तो बाबा कहते हैं मैं भी अपनी अडॉप्शन उसी समय शुरू करता हूँ।
हम्म
लेकिन जो सन्यासी हैं वो वास्तव में अडॉप्ट नहीं कर सकते, क्योंकि वो फॉलोअर जो बनाते हैं,
हम्म। और प्रवृत्ति मार्ग को नहीं मानते।
नहीं, फॉलोअर जो बनाते हैं, फॉलोअर का मतलब होता है फॉलो करना। अगर सन्यासी ने अडॉप्ट किया तो चेले को भी सन्यासी बनना पड़ेगा, लेकिन सन्यासियों के तो ज़्यादातर फॉलोअर गृहस्थी हैं। बाबा कहते हैं उनको अडॉप्शन भी नहीं कह सकते।
हम्म हम्म।
ये बात बताई है। और ये अडॉप्शन सिर्फ संगम पर ही होती है। हाँ।
बाबा कहते हैं जो दुनिया मैंने बनाई थी सतो प्रधान दुनिया, वो धीरे धीरे फिर पुरानी होती है, कलाएं कम होती जाती हैं।
हम्म।
कल्प की आयु तो बहुत लंबी बता देते हैं, चौरासी लाख योनियां बता देते हैं, लेकिन बाबा ने तुम बच्चों को बताया है कि कल्प की आयु कितनी थोड़ी है। फिर बाबा कहते हैं कि ये सब बातें तुमको कभी भूलनी नहीं चाहिए। कभी स्टूडेंट टीचर को भूलते हैं क्या?
बाबा ने ये कहा है कि शास्त्र लिखने वालों ने, बाबा ने कहा यूं तो सृष्टि चक्कर में चार युग हैं, बराबर बराबर हैं, उसका सिंबल स्वास्तिका भी है और उसमें ब्रह्मा का दिन ब्रह्मा की रात भी कहते हैं, आधा आधा टाइम होता है। लेकिन शास्त्र वालों ने क्योंकि आयु कल्प की सारे की बढ़ा दी है, करोड़ों वर्ष कर दी है, लाखों वर्ष कर दी है, अब उसमें फिर उन्होंने चौरासी लाख योनियाँ जोड़ दी।
हम्म
इतने वर्ष कल्प चलेगा तो सारी योनियाँ वगैरह जोड़ेंगे तभी तो चलेगा।
हम्म
बाबा कहते हैं तुमको वो कहते हैं तुमने तो कल्प बड़ा छोटा कर दिया पाँच हज़ार वर्ष का।
हाँ
बाबा कहते हैं ये ज्ञान तो मेरे पास ही है ना, आप देखो ढाई हजार वर्ष में सारे अन्य धर्म आ गए, तो देवता धर्म उससे पहले कितने वर्ष और चला होगा, आधा लगा लो तो पाँच हजार वर्ष का ही तो साइकिल हुआ। कहते भी हैं कहीं कहीं कि आज से पाँच हजार साल, क्राइस्ट क्रिश्चियन कहते हैं क्राइस्ट से तीन हजार साल पहले पैराडाइज था।
हम्म,
कई जगह लिखा हुआ है, बिरला मंदिर में लिखा हुआ है कि पाँच हजार वर्ष पहले दिल्ली इंद्रप्रस्थ था।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
फिर लाखों वर्ष की बात कैसे आ गई? और अभी भी सोचो, आज कहते हैं कलयुग अभी चालीस हजार वर्ष पड़ा है, लेकिन विनाश की तैयारियां देखो तो क्या लगता है कि चालीस हजार वर्ष ये दुनिया चलेगी? ये बाबा कहता है मैं ही सत्य बताता हूँ।
वो हाँ और इसी चीज़ को बाबा ने कहा कि बच्चे मैं आकर के तुम बच्चों को बताता हूँ तो तुम्हारा भी काम है, ये बातें भूलो मत,
हाँ, भूलना नहीं,
स्मृति में रखो।
क्योंकि भक्ति मार्ग में बहुत कुछ हमें भुलाया, गलत बातें बत-, पता लगी।
इन ज्ञान की पॉइंट्स के आधार से हम बाबा को याद भी रख सकते हैं। स्टूडेंट अपने टीचर को याद रखते हैं।
हम्म।
बा, बाबा कहते बस एक बाप को याद करो, अंत काल में अगर कोई दूसरा याद आया तो अंत काल जो स्त्री से मेरे कहावत बनी हुई है, ऐसे जन्म में जाएंगे।
ये बाबा ने पहले भी कहा ना कि बहुत काल का चाहिए अभ्यास।
हाँ, सावधानी से सीढ़ी पर संभाल कर चलना है, एक दो को सावधान करते रहना है, शिव बाबा को याद करते रहना है, गुरुओं का भी हमें उद्धार करना है माताओं बहनों के द्वारा। तो माता गुरु बिगर कोई का भी उद्धार नहीं हो सकता है।
अब ये भी बात है कि जब कहा जाता ना कि माता के बगैर किसी का उद्धार नहीं, तो कई गुरु लोगों को ख्याल आता है कि भाई हम तो दूसरों का उद्धार करने वाले हैं, लोग हमारे पास आते हैं तो हमारा उद्धार माताएं करेंगी क्या?
हम्म
फिर बाबा ध्यान दिलवाता कि देखो मैं ही उद-, माताएं नहीं करती, मैं करवाता हूँ माताओं के द्वारा।
हम्म
इसलिए शास्त्रों में लिखा हुआ है कि बाण मरवाए थे जो बड़े-बड़े शास्त्रों में जो लिखे हुए हैं द्रोणाचार्य आदि आदि के, तो उनको क-, माता कन्याओं का रूप रख के दिलवाए, बाण लगवाए थे।
कन्याओं के द्वारा। हम्म
फिर बाबा कहता है कि ये पढ़ो जो मेरा गीता में महावाक्य वर्णित है, परित्राणाय साधु नाम विनाशाय च दुष्टताम। इसका अर्थ क्या होता है? भगवान कहते हैं दुष्टों का भी संहार और साधुओं का भी उद्धार मैं करता हूँ। साधु का अर्थ होता है जो साधना कर रहा है सदगति के लिए। तो हम सब भगत भक्ति कर रहे हैं सदगति के लिए, साधु साधना कर रहे हैं सदगति के लिए, करने वाला तो परमात्मा ही है ना।
परमात्मा ही करते हैं और उसकी रियलाइजेशन हमको संगम पर ही होती है, इससे पूर्व नहीं होती।
हम्म। हम्म।
और वो कार्य बाबा माताओं बहनों के द्वारा ही कराते हैं।
कहते हैं ना कलश मैंने जब गया सागर मंथन हुआ तो कलश माताओं को ही दिया गया ना।
हाँ, फिर बाबा ने कहा है कि बच्चे, मैं बनाता तो स्वर्ग हूँ, लेकिन उतरती कला धीरे धीरे होती, भारत को पतित बनना ही है, क्योंकि बीच में कोई भी वापस नहीं जा सकते हैं। और बाबा कहते हैं अब तुम समझ गए हो सारे विश्व की जर्जरीभूत अवस्था।
ये तो भगवान ने पहले ही महावाक्य उतार उतार दिए, जब कहा कि मैं ये स्वर्ग बना रहा हूँ, बना रहा हूँ, लेकिन साथ क्या कह दिया, फिर यदा यदाय, फिर जब ये स्वर्ग धीरे धीरे नरक बन जाएगा, फिर मैं आके इसको स्वर्ग बनाऊंगा। ये जो कहा गया यदा यदाय धर्मस्य ग्लानिर, भगवान ने पहले कह दिया कि मैं स्वर्ग बना के जा रहा हूँ, ये स्वर्ग सदा नहीं रहना, गिरती कला आएगी, सतो से रजो आएगा, रजो से तमो आएगा, तमो से तमो प्रधान आएगा, फिर मैं आके फिर उस तमो से सतो बनाऊंगा।
बाबा कहते हैं कि जब स्वर्ग था तो दूसरे कोई नहीं थे, अब दूसरे सब हैं हाँ, बड़ी बात फाउंडेशन ही नहीं है।
तो स्वर्ग नहीं है। हाँ,
अब वो जो आदि सनातन देवी देवता धर्म था उसकी पुनः स्थापना शिव बाबा कर रहे।
इसके लिए बाबा मिसाल देता बनियन ट्री का। कलकत्ता में जो बनियन ट्री है उसका फाउंडेशन है ही नहीं।
हम्म
बहुत वर्ष पहले, मेरे जन्म से भी पहले का फाउंडेशन वहाँ बोर्ड लगा हुआ खट हट गया था।
हम्म
तो वो अगर खड़ा रह सकता बिना फाउंडेशन के, तो दुनिया भी अब ब्रांचेस के आधार पे खड़ी है ना। वो देवता धर्म तो नहीं है ना। आज देवता वाले भी अपने को हिंदू कहलाते हैं और देवताओं को हिंदुओं के देवता कहते हैं।
हम्म। इसको ही बाबा ने मुरली के एंड में कहा है कि कृष्ण कोई ग्वाला नहीं था, माताओं बहनों के द्वारा जो कराता हूँ तो उनको ज्ञान घास खिलाता हूँ।
हम्म
ये चेतन ह्यूमन गौएं हैं।
हम्म
वरदान है उमंग उत्साह के आधार पर सदा उड़ती कला का अनुभव करने वाले हिम्मतवान भव।
हम्म
उड़ती कला का अनुभव करने के लिए हिम्मत और उमंग उत्साह के पंख चाहिए, क्योंकि उमंग उत्साह नहीं तो थकावट होगी और थका हुआ कभी भी सफल नहीं होगा।
हम्म वो तो बासी लेता रहेगा।
स्लोगन है, दुआएं दो और दुआएं लो, यही श्रेष्ठ पुरुषार्थ है, यही सच्ची कमाई भी है।
ओम शांति।
ये थी बाबा की आज की मुरली, जिस मुरली में बाबा ने हम बच्चों को श्रीमत का पालन और उसके साथ साथ ज्ञान के विभिन्न राज समझाते हुए कहा, जितने ज्ञानी तो आत्मा होंगे उतनी अपनी अवस्था हमारी स्ट्रांग होगी, डामाडोल नहीं होगी।
हम्म।
ओम शांति।